हाई काई वालकम बैक टोगा चानल सो आज का व्लॉग होने वाला है महीशर व्लॉग यह बहुत होता है रैंडम व्लॉग है क्योंकि अचानक से ही हमारा डिसाइड हुआ था कि हम लोग जा रहे हैं सुद्ध सुबस छी बज़ाट गई थी अधर हम निकल गए और यह मेरे भाया के पुईटी है पूरे रास्ते हम दोनों मस्ती करते हुए ही गए थे यह बहुत मजा आया यह मेरी कजन साय हुए थी सो यह दिनों में भाया भाभी हम लोग गए इसके बाद मैंने थोड़ा जी विद्ध कितना सही था बारिष का उसम था एंड क्लाउट तारे नीचे आ गए थे तो यह सारे माउंटेंग वगिए थे उसमें क्लाउट सारे नीचे आ गए थे यह कामेर में तू अच्छा से नहीं देख पा रहा जितना रियाल में दिख रहा था और फिर आसेई मैं टाइम पास करती रही पूरे रास्ते और उसके बाद हम लोग पहुच गहे थे पहुचने के बाद यह फॉर्ट वगेरा था सब जगा ही एन्या पे चड़ने के लिए लिए को किसे घाटी टाइपस का था एक स्लोप था जिसके उपर आपको चड़ना पड़ता है देन उसके बाद सेड़ी आती हैं यह अहिल्या बाइक का स्टैच्टू था उसके साथ सब फोटो की जा रहे थे तो मैं बस उन्हीं लोगों के फोटो की चरेए थी हैं यह काफी जादा ग्रेंडरी थी तो यह बहुत अच्छी बात थी और उसके बाद यहां से अब ऐसे किलर टाइप और उसका होता ही जो पुराने टाइम में अहिल्या बाई का होगा हो ठाएंड उनके बारे में इस अपकुछ था वह कहां रहती थी कैसे क्या हुआ था यहां पर जो भी पच था उस सब के बारे में जाए निक्सटू बार्ट यहां बैठती ली रहा हुई यहां आप ठीपो यहां पर साड़ियां बंदी है and view ही सब कुछ है यहां पर so आप यह view देख सकते हैं कितना pretty था but problem यह थी कि ना पानी का flow बहुत ज्यादा था उसमें बहुत गंदगी थी पता नहीं क्यों उसके बाद बस अब हम लोग नीचे जा रहे थे किले के महां पर ताकि बोटिंग वक पुष्मानों के मंदिर थे and इसके बाद यहां पर कार है थी जो इसको कार शलानी थी and यह इतना क्यूट लग रही है इसके बाद यह इन दोनों की बान हो भी कितनी क्यूट बान है किसले मैं रड़ रिकॉर्ट किया था इसके बाद बस हम लोग घाट पे आ गए हैं यहां इतना जादा था ना उसलोगी बहुत ऐसे कछरा भी आ रहा था बट मौजम बहुत जादा पृटिछा इतना सुकून मिल रहा हा है यहा बैठने पर ऐसी ही मैंने क्लिप्स लोगे जाए बहुत ऐसे रांडम था व्लॉग अभी मैं दर मीभी आप लॉग करती नहीं हूँ सो उसके बाद यह बोट्स वगेरा थी बहुत से लोगों यह नहां भी रहे थे बट मैं बस यहां बैट के टाइम पास कर रही थी एंजॉय कर रही थी वहां का व्यू और मैं निका थोड़ा बुद में शूट भी करती रहती हूं और यहां सब फोटो फोटो वगेरा में ही ल यह बहुत अच्छा लगता है ऐसे कभी-कभी भाहर जाना और फिर हम लोग पैस बोटिंग करने चली गए थे सो बहुत मज़ा आया मुझे बोटिंग करना बहुत जादा पसंदे यह कुछ अरूंड 50 रुपीज पर पसंदी था सो उसे साब से तो अच्छा ही था बाकी पा इन दोनों को लग रहा था मैं फोटो ले रही हूँ बट वीडियो था उनको बहुत बात में समझ आया और इसके पाद इसी चोटी-चोटी क्लिप्स में लेती रही कही नदी की कही कहा की ताकि मैं व्लॉक में दिखा सकूं और पानी का फ्लॉप दीख सकते हो कितना जादा है वैसे मुझे पानी से डल लगता है ज्यादा पानी में जाते नहीं हूं बट यह मुझे अच्छा लगता है तो मैं कभी-कभी कल लेती हूं बस महिश्वर में जादा कुछ है नहीं छोटा सा घाट है और उसके बाद यह एक और घाट था जो दूसरी जगाब से जाता था यहां का पानी का फिलो बहुत जादा था लाइक एक दब ना समुंदर वाली वाइट दे रहा था बट में जादा आगे गई नहीं मुझे वैसी पानी से डल लगता है उसके बाद बस अब हम लोग घर को लोट रहे थे और उसके बाद हमने एक पिक्चर भी क्लिक करवाई जब बहुत अच्छी आए थी और अब मैं आपको कुछ फोटोस डाल देती हुहां के वहां के वह आप एंजॉय करो छोटा से व्लॉग था था थोड़ी बहुती क्लिप्स लिये थे जादा कुछ क्लिप्स लिये नहीं थे अलसो मैं वहां पर मेली थी शारे निन मंडल सी सो उसके साथ की पिक्स भी मैं यहां पर अप्लोड कर दूंगा और कैसे मिली क्या मिली वह सब आपको नेक्स व्लॉग में बताऊंगी सो यह बाए क्लिप्स लिया झाल कुछ क्लिप्स लिया जाओंगी सो लिया ड़र छुप्स लिया झाल